हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। financial With Gopi Krishna में आपका स्वागत है, जिसमें होती है Mutual funds एवं अदर्स फाइनेंशियल सेक्टर्स की बात आपके साथ हिंदी में। समय और धैर्य वो दो सद्गुण हैं जिनके बल पर इंसान मुश्किल से मुश्किल काम भी हासिल कर लेता है। अगर इसको ध्यान में रखें, हर एक व्यक्ति इसके अनुसार चले, कोई भी कार्य शुरू करने के पहले इसको स्मरण कर ले तो उसके सारे के सारे कार्य पूरे होंगे, किसी भी तरह का व्यवधान नहीं आना है। देखिए, सबसे पहले हम आज एक किस विषय पर चर्चा करेंगे। आज का मेरा मेन टॉपिक यही है कि Bank के अल्टरनेट्स क्या हैं या क्या Mutual funds bank के Alternate हैं, हम इस पे चर्चा करेंगे। मैक्सिमम लोगों के विषय में ये धारणा रहती है कि Bank से अच्छा कोई कुछ भी नहीं है। Mutual funds क्या होता है इसके विषय में हमने बताया, इसमें कौन-कौन सी स्कीम है, किस तरह से investment करना चाहिए इसके विषय में बताया। लेकिन आज हम बिल्कुल नए तरह के फंड्स के विषय में बात करेंगे। इस कैटेगरीज के फंड्स जो है 2018 में जो है लॉन्च हुए थे, इनको बोलते हैं ओवरनाइट फंड। इसमें डेट फंड्स होते हैं, पूरी तरह से डेट फंड्स होते हैं। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में पैसा लगता है और जो पैसा जहां पे फंड्स मैनेजर इन्वेस्ट करता है उसकी मैच्योरिटी वन डेज की होती है, एक दिन में वो मैच्योर हो जाएगा। इस तरह से देखा जाए तो इसमें किसी भी तरह का जोखिम नहीं है, या जोखिम है भी तो बिल्कुल जीरो ना के बराबर। तो क्या इसमें जो है जितनी दूसरी स्कीम में Mutual funds में इक्विटी ओरिएंटेड स्कीम्स में रिटर्न आता है वो मिलेगा, उतना रिटर्न आपको नहीं मिला है। ये Bank में जो जिन लोगों के पास सेविंग बैंक्स में पैसा पड़ा हुआ है या जो है करंट अकाउंट में पैसा रखते हैं, जो बिजनेसमैन है, कारपोरेट्स हैं, उन लोगों के लिए ये फंड्स डिजाइन किया गया है। इसमें किसी भी तरह का एग्जिट लोड नहीं होता है और ना ही कोई एंट्री लोड होता है। आज के समय में तो खैर किसी भी फंड्स में कोई भी एंट्री लोड नहीं है और इसमें किसी भी तरह का कोई भी एग्जिट लोड नहीं है। इसमें टैक्स किस तरह से लगेगा हम वो भी बताएंगे, किस तरह से इसमें निवेश कर सकते हैं, कौन निवेश कर सकता है। देखिए, ओवरनाइट के विषय में तो मैंने बता दिया, ये गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में फंड्स मैनेजर पैसा investment करते हैं और एक दिन की मैच्योरिटी होती उसमें जो है लगाते हैं। जिन लोगों का टाइम होरिजन investment जो है महीने, दो महीने, तीन महीने के लिए ही होता है या दस दिन पंद्रह दिन के लिए भी होता है, वो लोग भी इसमें पैसा लगा सकते हैं, इन्वेस्ट कर सकते हैं। और इस जैसे इक्विटी ओरिएंटेड स्कीम्स में पैसा हम निकालते हैं, टी प्लस थ्री डेज में आपके अकाउंट्स में आता है, इसमें टी प्लस वन डेज में आपके अकाउंट में पैसा आ जाएगा। आज आपने अपना रिडम्पशंस लगा दिया दो बजे के पहले, और कल मार्केट खुली है तो 11 बजे तक आपके bank अकाउंट में पैसा आ जाएगा। ये फंड्स उन लोगों के लिए सबसे उपयुक्त है जो लोग अपना bank में पैसा रखे रहते हैं या उनको लगता है कि हमको महीने दो महीने में पैसा कहीं देना है, जमा करना है, और या करंट अकाउंट में रखे रहते हैं जो लोग कारपोरेट्स हैं या जिन लोगों के टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस हैं या एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस चलते हैं, उन लोगों के लिए भी अच्छे होते हैं, क्योंकि ये लोग अपने यहाँ सीजनल कोर्स चलाते हैं। समर वैकेशन कोर्स हो गया, इस तरह के, उसमें फीस तो एक साथ ले लेते हैं, लेकिन दो महीने तीन महीने में इनको रेगुलर बेसिस पे पेमेंट करना होता है और करंट अकाउंट में पैसा रखते हैं तो उसमें जो है उनको <clears throat> किसी तरह का ब्याज नहीं मिलता है, क्योंकि करंट bank अकाउंट्स में किसी भी तरह का ब्याज आपको नहीं मिलता है। <clears throat> यहाँ पे आप रखेंगे एनएवी यहाँ पे भी डिक्लेयर होगी, डेली की एनएवी डिक्लेयर होगी। एक चार्ट देखिए आपके सामने आ रहा होगा, उसमें आज के समय में कितनी mutual funds कंपनीज के पास ओवरनाइट फंड्स हैं ये दिखाया गया है। आज के समय में देखा जाए तो टोटल 34 एएमसीज के पास ओवरनाइट फंड्स हैं और इसमें हमने सिर्फ जो है रेगुलर प्लान में डिस्कस किया है। रेगुलर प्लान में ग्रोथ ऑप्शन, ये जो चार्ट आ रहा है ये रेगुलर ऑप्शन रेगुलर प्लान में ग्रोथ ऑप्शन के विषय में आ रहे हैं। इसमें अगर कोई व्यक्ति investment कर रहा है, क्योंकि ओवरनाइट फंड्स में जो है आईडीसीडब्ल्यू लेने का कोई फ़ायदा नहीं है, कोई यहाँ पे बिल्कुल शॉर्ट टर्म के लिए investment किया जाता है, इसलिए आईडीसीडब्ल्यू का कोई बेनिफिट नहीं है। अब मान लीजिए किसी व्यक्ति को जो है, किसी के पास 10 लाख रुपए आ गए हैं, 15 दिन बाद उसको या एक महीने बाद पेमेंट करना है। किसी व्यक्ति के पास 1 लाख रुपए आ गए, उसको 2 महीने बाद किसी को पेमेंट करना है, बचत खाते में उसने रखा, बचत खाते में उसने उस पैसे को रख रखा और 2 महीने में उसको पेमेंट करना है। बचत bank में आपको कितना ब्याज मिलता है? 2.45% का, 2.5% का, मैक्सिमम 3% का। तो 1 लाख का 3% हुआ 3,000 रुपये, एक महीने का 250 रुपये और 2 महीने का आपको 500 रुपये मिल जाएगा। अगर उसी पैसे को ये Mutual fund में रखे होते ओवरनाइट फंड्स में, तो इसमें आप देखेंगे 2 महीने का रिटर्न कितना आ रहा है, मिनिमम रिटर्न 2 महीने का नहीं 3 महीने मान लीजिए, 3 महीने के हमने रिटर्न दिखाए, 2 महीने के नहीं दिखाए। और 3 महीने का एग्जाम्पल आप बचत खाते का भी ले लीजिए, 3 महीने में उनको मिलता है 750 रुपये। और Mutual funds में देखिए ओवरनाइट फंड्स में कितना मिनिमम रिटर्न आ रहा है 3 महीने का, 1.6% से कम किसी में नहीं आ रहा, 1.5% मान लीजिए, 1.5% पर मंथ के हिसाब से, या 1.5 परसेंट जितना अमाउंट था उसका 1.5 परसेंट, तो कितना हुआ जा करके एक लाख का जो है डेढ़ हज़ार, एक लाख एक हज़ार पाँच सौ रुपये आपको यहाँ से प्रॉफिट होता है। अब जब यहाँ कारपोरेट्स के पैसे एक दो लाख चार लाख में तो नहीं लगेंगे, पचास लाख के एक करोड़ दो करोड़ ऐसे लगेंगे, तो उन लोगों के लिए कितना प्रॉफिट होगा, जो रेकरिंग एक्सपेंसेज हो गए वो उनके उससे निकल जाएंगे। या जिन लोगों के पास ज़्यादा पैसा नहीं होता है उन लोगों के लिए भी अच्छा है कि साथ, और उसमें बचत खाते में एक चीज़ और होगी, उनका कुछ कैलकुलेशंस भी होते हैं, अगर इतने टाइम तक पैसा रहा तो उस महीने का ही पैसा आप, ब्याज आपको मिलेगा। लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं। आज आपने investment किया, जो एनएवी है उसके हिसाब से आपको यूनिट अलॉट हो जाएंगे, और जिस दिन आप अपनी यूनिट सेल करेंगे उस दिन की जो एनएवी होगी उसके हिसाब से आपको पैसे मिल जाएंगे। और इसमें जो गेन होगा, इसमें जो गेन होगा क्योंकि ये डेट फंड्स है वो आपकी नॉर्मल इनकम में ऐड हो जाएंगे। अगर तीन साल से ज़्यादा होंगे, तीन से साल से ज़्यादा के investment है, लेकिन अगर का किसी को तीन साल से ज़्यादा investment करना है, एक साल छः महीने से भी ज़्यादा investment करना है, तो उसके लिए ओवरनाइट फंड्स अच्छे नहीं है, उसको नहीं करना चाहिए। और जो bank भी अपना पैसा रखते हैं वो भी लोग इसी तरह के फंड्स में investment करते हैं। या इसको इस तरह से भी कह सकते हैं कि छुट्टी के दिन, अवकाश के दिन भी आपके फंड्स में बढ़ोतरी होती है, आपका पैसा काम करता है आपके लिए। इस तरह से ये एक bank के Alternate के रूप में यूज किया जा सकता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम bank में अपना bank बचत खाता नहीं रखेंगे, क्योंकि बगैर बचत खाते के आप अपना investment mutual fund में कभी भी नहीं कर सकते हैं। इसलिए आपको अपना bank अकाउंट किसी ना किसी नेशनलाइज या शेड्यूल bank में रखना आवश्यक है। इसको investment करने के लिए क्या करना होगा, आपको वही सारी फॉर्मेलिटीज़ करनी होंगी जो mutual funds की किसी भी स्कीम में investment करने के लिए करते हैं। इसके लिए हमने पहले भी कई वीडियोस बनाए हैं और अगर आप लोग चाहेंगे तो हम फिर आगे वाले टाइम पे और एक आध वीडियो बना करके रिलीज कर देंगे। हमारा वीडियो पसंद आया इसको ज़्यादा से ज़्यादा देखें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। जिन लोगों ने हमारे YouTube channel financial with Gopi Krishna को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, अवश्य सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।